नमस्कार, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं जो मुख्यमंत्री पोशाक योजना है, जिसमें कि तीन से छः वर्ष के बच्चों के लिए जो ड्रेस का पैसा है वो दिया जाता है। और आप सभी को पता ही होगा कि जो ड्रेस का पैसा है वो सीधे अभिभावकों के खाते में आरटीजीएस के माध्यम से भेजा जाना था, लेकिन किसी कारणवश आरटीजीएस के माध्यम से वो पैसा नहीं भेजा जा पा रहा है। तो icds विभाग ने फिर से एक लेटर जारी किया है, जिसमें कि अब आंगनबाड़ी केंद्रों पर सेविकाओं के द्वारा ये जो ड्रेस का पैसा है वो वितरण किया जाएगा। इसमें कुछ नियम एवं शर्तें हैं जिसको ध्यान में रखते हुए ये जो ड्रेस का पैसा है वो वितरण किया जाएगा। तो चलिए चलते हैं उस ऑफिशियल लेटर की ओर, जिसमें देखते हैं कि क्या दिशा निर्देश दिए गए हैं। उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अन्य आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए चलते हैं उस ऑफिशियल लेटर की ओर। तो देखिए हम आ चुके हैं उस ऑफिशियल लेटर की ओर। यहाँ पे डेट देख पाएंगे उनतीस तीन दो हज़ार बाईस, यानी कल शाम को ही ये लेटर जारी हुआ था, जिसकी संचिका संख्या है चौदह सौ सतहत्तर। इस लेटर को जारी करने वाले हैं निदेशक icds और सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी और सभी बाल विकास परियोजना पदाधिकारी को ये लेटर जारी किए गए हैं। यानी कि पूरे बिहार में जितने भी आंगनबाड़ी केंद्र हैं उन पे ये नियम लागू होने वाले हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इस लेटर का जो विषय दिया गया है वो क्लियरली यहाँ पे देख पाएंगे। आंगनबाड़ी केंद्रों पर स्कूल पूर्व शिक्षा प्राप्त कर रहे तीन से छः वर्ष के लाभुकों को पोशाक हेतु राशि वितरण करने के संबंध में नीचे आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है किस प्रकार से जो पोशाक की राशि है वो वितरण की जाएगी। वीडियो आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को पसंद आ रही हो तो इस वीडियो को लाइक करते चलें। देखिए यहाँ पे लिखा गया है, महाशय उपर्युक्त विषय के आलोक में कहना है कि राज्य के सभी आंगनबाड़ी केंद्रों के पंजीकृत लाभुकों को मुख्यमंत्री पोशाक योजना अंतर्गत पोशाक राशि वितरण के दौरान निम्नलिखित बिंदुओं पर विशेष ध्यान दिया जाए। यहाँ पे कुछ पॉइंट दिए गए हैं जिसको ध्यान में रखते हुए ये जो पोशाक की राशि है वो वितरण करनी है। पहला पॉइंट है, यथासंभव अभिभावक के खाते में पोशाक की राशि आरटीजीएस या एनईएफटी के माध्यम से हस्तांतरित करें। यानी कि जितना संभव हो सके जो अभिभावक हैं उनके खाते में ये जो बैंकिंग माध्यम है जैसे कि आरटीजीएस, एनईएफटी, इसके माध्यम से जो लाभुक के खाते में पैसे भेजे जाने की कोशिश की जाए। अगर इस प्रकार से नहीं जाती है तो दूसरा कंडीशन क्या है, जैसे कि जिन लाभुकों का किसी कारणवश आरटीजीएस या एनईएफटी नहीं हो पा रहा है वैसे लाभुकों के अभिभावक को आंगनबाड़ी केंद्रों पर शिविर लगाकर पोशाक राशि का वितरण किया जाए। जिनके खाते में पैसे नहीं जा पा रहे हैं वैसे अभिभावकों के लिए आंगनबाड़ी केंद्रों पर शिविर लगाए जाएंगे और उनको पोशाक की राशि वितरण की जाएगी।
शिविर में वार्ड सदस्य या मुखिया या अन्य जनप्रतिनिधि माननीय सदस्यों की उपस्थिति में अनिवार्य रूप से वितरण किया जाए। जैसे कि जब शिविर लगेगा तो उसमें मुखिया, वार्ड सदस्य और जो जनप्रतिनिधि हैं उनके उपस्थिति में ये जो ड्रेस का पैसा है वो वितरण किया जाए। तीसरा पॉइंट में दिया गया है, पोशाक राशि शिविर हेतु संबंधित सेक्टर की महिला पर्यवेक्षिका के केंद्रवार माइक्रो प्लान तैयार करेंगे ताकि कार्यक्रम सफलतापूर्वक संपन्न किया जाए। जैसे कि इसमें जो महिला पर्यवेक्षिका की जो जिम्मेवारी रहेगी वो केंद्रवार कुछ प्लान तैयार करेंगे, जिसके तहत जिनके भी खाते में पैसे नहीं जा पा रहे हैं उन आंगनबाड़ी केंद्रों पर शिविर लगाए जाएंगे और वहाँ पे ड्रेस का पैसों का वितरण किया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं महिला पर्यवेक्षिका को भी कुछ नियम एवं शर्तें दिए गए हैं। जैसे कि पहला है, संबंधित सेक्टर के अंतर्गत सभी आंगनबाड़ी केंद्रों पर आयोजित पोशाक राशि वितरण कार्यक्रम का अनुसरण करना। दूसरा है, कार्यक्रम का केंद्रवार प्रतिवेदन बाल विकास परियोजना पदाधिकारी को उपलब्ध कराना। तीसरा पॉइंट दिया गया है, राशि वितरण के उपरांत सेविका से समन्वय कर पंजीकृत बच्चों को पोशाक तैयार कराने में अभिभावक को आवश्यक सहयोग देना ताकि वित्तीय वर्ष से बच्चे पोशाक में केंद्रों पर आएँ। जैसे कि पोशाक राशि वितरण करने के बाद जो बच्चे हैं उनके अभिभावकों से ये सहयोग लेना है कि जो भी बच्चे हैं जिनको पोशाक की राशि दी जा रही है उन बच्चों को आप लोग पोशाक में ही आंगनबाड़ी केंद्र पर भेजें। जिला प्रोग्राम पदाधिकारी, बाल विकास परियोजना पदाधिकारी आंगनबाड़ी केंद्र निरीक्षण के दौरान लाभुकों के बीच पोशाक राशि का वितरण हस्तांतरण का भी अनुसरण करेंगे। जैसे कि जिला प्रोग्राम पदाधिकारी द्वारा भी आंगनबाड़ी केंद्रों का निरीक्षण किया जाएगा, जिसमें कि जो लाभुक है उनके बीच जो पोशाक की राशि है वितरण की जा रही है नहीं की जा रही है, इसका भी निरीक्षण किया जाएगा। अतः निर्देशित किया जाता है कि प्रत्येक गतिविधि से निदेशालय को अवगत कराते हुए प्रतिवेदन भेजना सुनिश्चित करें। नीचे यहाँ पे देख सकते हैं icds डायरेक्टर का यहाँ पे सिग्नेचर दिया गया है। तो देख सकते हैं कुछ बिंदुओं का यहाँ पे पालन करते हुए ये जो ड्रेस का पैसा है वो वितरण करना है। और जैसा कि पिछली बार जो icds विभाग के तरफ से लेटर जारी हुआ था जिसमें कि सभी परियोजनाओं के लिए ड्रेस का पैसा आ चुका है, ये जो ड्रेस का पैसा है वो कब तक आएगा, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी ड्रेस का पैसा कब तक वितरण किया जाएगा इसकी कोई भी यहाँ पे सूचना नहीं है। जैसे कि कोई सूचना मिलती है तो हम आप सभी को अपने चैनल के माध्यम से ज़रूर बताएंगे कि ये जो ड्रेस का पैसा है वो कब तक वितरण कर दिया जाएगा। तो उम्मीद है आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को अन्य आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर भी कर दीजिए। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।